आप देख रहे हैं देज कवर 24 और जारी है खबरों का सिलसिला सतना जिले में सुपारी किलिंग का मामला प्रकास में आया है जहां फुरानी रंजिस के चलते चाकू से गोद कर युवक की हत्या कर दी गई मामले में परजनों ने 20 हजार में सुपारी देकर हत्या कराय जाने का आरोप लगाया है आपको बता दें कि सतना जिले में हुई चाकू बाजी की घटना में घायल युवक की रिवा के संजे गांधी अस्पताल में उप्चार के दोरान मोथ हुई है फिलाल युवक की हत्या क पूरानी रंजिस बताई जा रही है मामले में पुलिस ने शाओ का प्रियम करा परजनों के सुपुर्द कर दिया है और हत्या का मामला जर्जकर आरोपियों की तरास की जा रही है दरासल मामला कर्षाम सतना जिले के खोलगवान थाना छेत्र का है कटना के संबंध में मरतक के छोटे भाई सनी गुपता ने बताया कि उसके बड़े भाई रवी कुमार गुपता का धीपक गुपता अमन गुपता वा अन्य लोगों से पुरानी रंजिस को लेकर विबाद चल रहा था बताया गया कि बीती राग रवी जब अपने दोस्त गजेंद्र सिंग के साथ सामान लेकर वापस घरा रहा था तभी साकेत परिवार के आरोपियों ने रवी के उपर चाकू से हमला कर दिया कटना के वक्त आरोपियों ने युवक के पेट में एक के बाद एक चाकू से तीन वार किये जिससे युवक गंभीर रूप से घायल हो गया घटना गायलवस्ता में रवी को उप्चार के लिए संजे गांधी अस्पताल भेजा गया जहां उप्चार के दौरान उसकी मौत हो गई है मामले में मृतक के भाई का आरोप है कि पुरानी रंजिस के चलते आरोपियों ये साकेत परिवार को 20-चार में रवी को मारने की सुपारी दीती फिलार पुलिस इस पूरी घटना के बाद मृतक के करीवियों सहीत परिवार के आनि लोगों से पुलिस तिवारा भयान दर्ज के जा रहे हैं और अब आरोपियों की इतला शुरू कर दी गई है सद्धार पुलिस परिवार के तीन सदस चार सदस मिल करके रवी कुमार गुपता पुरानी रंजिस को ले करके मार पीट कर बाद करने के बाद चाकुमार के हत्या कर दी कल नई स्थारिक होई है सामको साथ वजी कहा पास होई है सतना में इंडिश्टियल एरिया रीवारोट सतना मैं चेहरे से पहचानता हूँ नाम से वैसे नहीं जानता था पहले अब जान जाओंगा जब देखूंगा तो पहचान जाओंगा बाकी जो उसके साथ में मेरे भाई के साथ में दोस्त था वो सब को जानता है उनके नाम अंकर जेन इस सिंग है जो सब को पहचानता है और वो सतना में है पुलिस ने और कुछ पता नहीं यह हम को मैं तो यहाँ से हूँ कल से